इसमें लिखोए, Darbex property. let i be an interval, let i be an interval, i अपने पास कोई interval दिया हुआ है, interval समझते हो, real line पर कोई छोटा सा पार्ट ले ले लेते हैं, interval में जितने भी उसके जो दो पॉइंट सम लेते हैं, उनके बीच के जितने भी पॉइंट से वो सारे कवर हुए, ठीक है, ठीक है, then the function f from i to r, then the function, एक फंक्शन ले लेते हैं, f, कहां से, इस interval से define हो रहा है, और कहां पर, r पर, real line पर, यानि जो डोमेन है वो तो, interval होगा आपने पास और को डोमेन, जो रेंज है, वो आपने पास, real number में कुछ आ रहा है, is said to have the Darbuck's property, is said to have the Darbuck's property, या फिर इसको हम जो है, intermediate value, property भी करते हैं, और, bracket में लिख सकते हो, intermediate value property, ठीक, intermediate value property बोलते हैं, या फिर Darbuck's property, on i, ठीक किसे interval पर, on i, i interval पर, if and only, अगर, for every, if and only, for every, कोई दो element हम लेते हैं, for every a and b belongs to i, interval से कोई दो point लेते हैं, and, for every k between, for every, k between, एक number कोई है, k अपने पास, between f of a, और f of b के बीज, between f of a and f of b, there exists, एक कोई c point मिलेगा, there exists c, between, का मिलेगा, a और b के बीज, between a and b, such that, और किस तरह से मिलेगा, such that f of c equals to k, ठीक है, इसको समझते हैं, Darbuck's property क्या होती है, या फिर जिसको intermediate value property भी बोलते हैं, intermediate यानि की, बीच में, कहीं अपने पास कोई value आ रही, उस property को, ठीक है, तो नाम से भी थोड़ा idea लग जाएगा, ये क्या कहना चाहरा है, कि IE अपने पास कोई interval है, ठीक कोई भी interval ले लिया, इस interval की values से हम, मैं function में इस interval से values उठाऊँगा, पहले मैंने एक value उठाई, फिर उसकी image निकाली, फिर दूसरी value ली, फिर उसकी image निकाली, ऐसे जब मैं ले रहा हूं, तो जो image आ रही, वो कहाँ पे आ रही, अपने पास, real number में, function कहां से का define है, IE से R में, ठीक है, तो अगर यह जो आई है, interval आई, इसके अंदर, darbex property या फिर intermediate value property, satisfy हो रही है, नहीं हो रही है, उसके लिए क्या रहेगा अपने पास, कि अगर f of a और f of b के बीच में कोई value ले ले लेता हूं, k, इन दोनों के बीच में कोई value ले लेता हूं, के, तो इसके लिए मुझे a और b के बीच एक value c मिलेगी, और कैसे मिलेगी, कि f of c, function पर c की value, f में c की value निकालूँगा, तो वो क्या रहोगा मेरे पास, क्या रहोगा, ये ये कहना चाहरा है, इसमें, ठीक है दो क्या, ठीक है, second आपने point लिया, interval b, ये भी, इस पर function की value है, f of b, तो darbex property क्या कहती है, कि इस f of a और f of b के बीच आप कोई भी value आप लेते हो, इसके बीच आप कोई भी value k आप लेते हो, ठीक, इसके बीच कोई भी value k लेते हो, तो उसके लिए मुझे एक c मिलेगा, और कैसे मिलेगा कि उस c पर जब मैं function की value निकाड़ूगा, तो क्या आ रहा होगा हूँ, क्या आ रहा होगा, यानि इनके बीच कोई भी value आप ले रहे हो, उसके लिए यहाँ इस interval में एक value मिलेगी, जिसकी value, जिसमें function की value यह आ रही होगा अपने पास, यह क्याती है intermediate value property या फिर darbex property, उसका meaning है यह, यानि कि for each, for each k belongs to f of a से f of b के बीच, between k belongs to between f of a and f of b, there exists x c मिलेगा, कापर मिलेगा a और b के बीच, उस interval में, और कैसे मिलेगा, किस f of c, c पर जब function की value निकालेंगे तो वो क्या आ रहा होगा, ठीक है यानि इसके बीच के हर point की हमें एक value मिलेगा, का मिलेगी, इसी के बीच में मिलेगी, यह darbex property कहती है, ठीक अब इसी से है अपने पास एक थोरम, darbex थोरम, इफे function f is differentiable, थोरम लिखो, statement, हाँ, अब आपके यह जो name थोरम है, darbex और रोल थोरम, तो इनका statement भी याद होना चीए, ठीक है, एक्जाम में आपके statement भी आ सकता है, या सोरी, मतलब हो सकता है, आपको एक्जाम में statement देदे, कि यह थोरम प्रूफ करो, या फिर हो सकता है, वो आपको by name देदे, कि state and prove darbex theorem, तो वहाँ पे दोनों चीजे आपको ओनी चीए, statement भी आपको ध्यान वोना चीए, और उसका जो proof है, वो भी आ दोना चीए, ठीक है, इंपोर्टरेट थेोरम है, मान के चलो, आपके repeat होती होती है, statement, if a function f is differentiable, if a function f is differentiable, differentiable मतलब, इसका derivative एक्जिस्ट कर रहा है, कुछ ना कुछ unique पैर, अपने पास finite जो है, derivative होगा इसका, differentiable in close interval a, b, close interval a, b, and k, b, a number between f, f of a and f of b, if a function f is differentiable in close interval a, b, close interval a, b में differentiable है, ठीक है, in close interval a, b, in close interval a, b, close interval a, b, में differentiable और एक number k ले लेते हैं, किसके बीच, f of a और f of b के बीच, ठीक है, तो वही अपने पास जो darwex property थी, उसी से अगर वो darwex property द्याना है, तो उससे ये भी द्याना जाएगा, कि इसमें ये statement में क्या कहना चाहता है, and k is a number between and k is a number between, वहापर k किसके बीच था, f of a और f of b, यानि function में a की value, a पर function की value और b पर function की value, उसके बीच में एक number हमने लिया था, के लिया था, ठीक है, तो यहाँ पर आप differentiable है, ठीक ही आपर, f dash a और f dash b ले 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 ले, between f dash a and f dash b, इसका मतलब, a पर function का differentiation और b पर, जो b value पर वहाँ पर function का differentiation, then there exists a number, then there exists a number c, तो वहाँ ये नबर सी मिला था, there exists a number c, between, का मिला था, a और b के बीच में, तो यहाँ पर interval है, in interval a, b, a और b के बीच में, अब एक चीज़ दया डखना, a और b include नहीं करेंगे हम, ठीक है, उनके बीच में कोई न कोई पॉइट मिलेगा, क्योंकि a और b पर तो function के value f dash a or f dash b, यहाई रहे है, और हमने जो पॉइंट के लिया है, वो f dash a or f dash b के बीच में कहीं लिया है, तो जो main, जो c point है, वो भी हमें इस interval के बीच में कहीं मिलना चाहिए, बीच में मिलने का मतलब है, कि हम a और b को छोड़ देते हैं, तो हमने क्या लिख दिया open interval, बात तो हो युई, ठीक है, is open interval a b, in open interval a b, so that, और किस तरह से, कि इस c point पर function का जब मैं derivative करूँगा, तो क्या जाएगा, मिर पास वो क्या आ जाएगा, इस c point पर function का derivative करूँगा, तो मिर पास क्या जाएगा, क्या जाएगा, यह जो है statement है, अब आपके पास यह statement भी आ सकता है, ठीक है, या फिर आपके पास ऐसे डारेक्ट भी आ सकता है, state and prove darbex, तो आपको दोनो statement भी याद होना चाहिए, और यह जो है, इसका, प्रूफ तो करना ही करना है, statement भी ध्यान होना चाहिए, ठीक है, प्रूफ कैसे करेंगे, नमबर हमें F-DSA और F-DSA B के बीच में मालने ता है, तो मालने ता, let F-DSA, इससे बड़ा K और उससे बड़ा F-DSA B, बीच में आगया, अब आपको होगी कि सरुन नहीं है, तो छोटा भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, तो जब हम इसके लिए प्रूफ कर देंगे, तो सेम चीज़ उसके लिए भी प्रूफ हो जाएगी, है ना, similarly अगर हम इसके लिए प्रूफ करेंगे, तो वो similar चीज़, जो आप अगर ये condition लेकर चलोगे, F-DSA, इससे, सोरी इससे छोटा के, और उससे भी छोटा अपने पास F-DSA, तो वहाँ भी हो condition satisfied हो जाएगी, तो लास्ट में आपको सिर्फ एक लाइन लिख लिए, similarly, अगर ये condition हम लेते हैं, क्या लिए थे आपर, F-DSA, ठीक है, similarly, अगर हम ये condition लेते हैं, याँ पर ये sign लेते हैं, तो भी अपड़े पास ये जो है, proof हो जाता है, तो लास्ट में सिर्फ वो एक line लिखने हैं, ये हमने ले लिया, number one, equation first इसको नाम दे जाते हैं, क्ये जो है, वो F-DSA और F-DSA बी के बीच में, A पर जो function का derivative है, बी पर जो function का derivative, उन दोनों के बीच में नमबर हमने ले लिया, के, एक और function याँ पर हम define करेंगे, let us define a function, let us define a function, let us define a function, hx उसको नाम दे दे थे, let a function is defined, और कैसे define करेंगे इसको, कि जो अपने पास fx था, उसमें से k of x minus कर दे, k into x, अब के याँ पर एक नमबर है, ठीक है जानों तो के एक नमबर है, ठीक है उसको multiply करोगे x है, वो एक function वो उसमें से minus कर दे, define in, और कापर define करना है, define in, close interval, close interval a, close interval a, close interval a, define कर दे, और कैसे define करेंगे, such that, कि जो hx है, वो अपने पास क्या रहा है, f of x minus kx, जो k आप लेके चले थे, minus kx, for all x belongs to, close interval a, ठीक है, close interval a, बी में से कोई भी point आप ले रहे हो, उस पर function f के respect में value निकाल रहे हो, फिर k into x कर रहे हो, minus कर रहे हो दोनों को, तो h of x की value आजाईगी, ऐसे ही सारे जो points से, उनकी सब की value आती रहेगे, यह अमने एक function define कर लिया, x, अब यह दोनों फंक्शन, differentiable है या निया, fx तो अपने पास differentiable दिया हो है, भाई जो fx है, वो तो differentiable दिया होगा, close interval a, और जो kx है, वो भी differentiable होगा, है क्या इसमें, number यह तो है, बहु के भी एक number है, x भी एक कुछ ना कुछ ना कुछ नंबर होगा, interval में से कोई ना कुछ नंबर होगा, ठीक दोनों को multiply करोगे, fix number आईगा, उसका differentiation क्या हो जागा, zero हो जाएगा, कोई constant quantity आपका differentiation करते, आपका हो जाथते आपने पास, zero हो जाप है, दोनों डिफ्रेंस एबल है, close interval A-B में, now, because, f of x and kx is differentiable, is differentiable in close interval A-B, और अगर यह दोनों close interval A-B में, differentiable है, तो इनका जो minus हम करेंगे, subtract हम करेंगे, तो वो जो function बनेगा, वो भी क्या हैगा, close interval A-B में, differentiable आगा, यह मने प्रोपर्टीज पड़ी थी, algebra of derivatives side, दो function आगर differentiable है, तो उनका जो वो करेंगे, multiply, sorry, addition या, subtraction करेंगे, वो भी आपने पास क्या हैगा, differentiable हैगा, that is, h of x is also differentiable, also differentiable in close interval A-B, in close interval, interval A-B, यह भी क्या हैगा, अपने पास close interval A-B में, differentiable आएगा, अगर differentiable है, किसी close interval में, तो continuous भी होगा, और continuous है, तो bounded भी होगा, यह चीज़ अमने पड़ी थी, अगर कोई differentiable function है, तो continuous होगा, continuity तो हापे, necessary condition थी, ठीक है, यह तो होगा होगा, अगर differentiable है, तो continuous होगा, और continuous है, close interval में, तो फिर bounded भी होगा, अगर close interval में, continuous है, तो bounded भी होगा, यह सारी थोरम सम पहले, पढ़ चुके हैं, उनका सिर्फ statement यूज में लेना है, that is, h of x, is continuous, in, close interval, close interval के थोरम सम सारी कर चुके, close interval a, यानि इस close interval में, continuous भी होगा, और bounded भी होगा, अगर continuous है तो bounded भी होगा, hx is, bounded, in, close interval a, इस interval में यह क्या होगा, bounded भी होगा, supremum, infimum, वो exist करेंगा अपने पास, ठीक है, तो हम माल लेते हैं, अगर bounded है, हमने यह पढ़ा था कि अगर कोई function, close interval में, bounded है, तो वो अपने supremum, और infimum को, at least एक बार क्या करेगा, attain करेगा, यह थोरम पढ़ी थी, ध्यान हो तो, कि वो अपने supremum, और infimum value को, कम से कम, एक बार तो attain करेगा, यह करेगा, अगर bounded है, वो अगर bounded है, वो अगर बाउन्डेट है, वो अगर बाउन्डेट है, अगर बाउन्डेट है, ठीक है, अगर बाउन्डेट है, डिक्राइगे है हाँपे, एचेक्स अटेइन्स, ग्रेन करेगा मतला, ठीक हैचेक्स अटेइन्स, इट्स सुप्रीमम एंड इंफिमम, तो उसको कुछ नाम दे देते है, इचेक्स सुप्रीमम, कैपिटल एम नाम दे देते, इचेक्स सुप्रीमम, कैपिटल म, एचेक्स अटेए उसको कुछ नाम दे देते, प्रोज इंट्रवेल एंपी में वह अपने सुप्रिमं और इनफीम हूं को कम से कम यहां करेगा अपने पास क्या होगा सुप्रिमौ म इनफीम कौ अर्टैणाइब पीस की अपने पास हैं इक एक म्याईनसकेक्ष हो इसका डिफ्रेंसियेशन कर दो यह जाज गा आपने पास F-X पुरिए आजाएगा की X के रिस्पेक्स में डिफ्रेंशिशन करोगे ठीक जसे टू एक्स रहता है इसका डिफ्रेंशिशन करते हो क्या जाता तो X को भाँ पर किया जाएगा क्या किया हमने ओन डिफ्रेंशिशन ठीक एपर वैल्यू निकाल लेंगे क्या जाएगी है एट डैसे एफ डैसे माइनस की यह लिए जाएगे अपने परस और यह वैल्यू क्या एगी लेस देन जीरो एगी फ्रोंग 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 वन क्या थे अपने पास यह की जो एफ डैस ए उससे बड़ा के है और उससे एक चीजी आप नोट करना इंट्रवेल जब लिखते हैं तो इंट्रवेल में पहले जो वेल्यू आप लिखते हो चोटी रहते हैं उसके बाद फिर बड़ी इंट्रवेल ऐसे बढ़ाते हो कभी यह थोड़ी लिखा है टू वन लिख भी मत देना इंट्रवेल ऐसे निया थे इंट्रवेल का आता आपने पास रियल लाइन पे पहले वाला छोटा फिर उससे बड़ा ठीक है और उसके बीच के जितने भी वेल्यूस है वह उसे इंट् से छोटा क्या हुआ एफ डैसे हुआ उससे बड़ा फिर के हुआ और उससे बड़ा एफ डैस भी सबसे बड़ा मतलब क्या होगा एफ डैस भी हो गया तो एफ डैस ए तो सब से छोटा था और उसमें से क्या आप माइनस कर रहे हो यानि कुछ बड़ी वेल्यू माइनस कर र आएगा नेगेटिव में तो गुछना गुछ वेल्यू आएगी ठीक लेस्टेन जीरो आएगा का से लिखा मने फ्रोम वन से यानि की जो एच बैस यह है वो क्या आगे अपने पास लेच देन जीरो आगे जो एच बैस यह है एपर जो फंक्शन एच है उसका डिफ्रेंट में क्या कर रहा है? Dakrainosi है. Differences & A अपने पास भॉन एंगे नेगेटिव आने मतलब क्या है? लेट की तो बाती निकरेंगे? टो यहां पर अपने पास यह A है यह भी यहां पर F-Value होगी यह F-B की जो वाले होगी ठीक है इधर तो बात ही नहीं करेंगे इधर तो function defining ही नहीं है ये से साइड तो function defining function का डिफाइन है close interval AB में तो left derivative की तो बात ही नहीं करेंगे A पर A पर तो right derivative की बात करेंगे और B पर left derivative की B पर right की बात नहीं करेंगे ठीक है और बीच में जो point है उन पर तो दोनों ही हो जाएंगे अपने पास left और right दोनों derivative चेक करने पड़ता है ठीक है तो अगर इस point पर इसका derivative क्या रहा है less than 0 आ रहा है A point पर जो H है उसका derivative less than 0 आ रहा है इसका मतलब function क्या decrease कर रहा है function क्या कर रहा है decrease कर रहा है this implies function HX decreasing function HX is decreasing in right is decreasing in right side right side of A या फिर राए का right side क्या ले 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 ते A से A plus delta कुछ ले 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 ते या right neighborhood ले लो आप right side तो बहुत ज़्याद हो जाएगा right neighborhood उसके आसपास की लाख right neighborhood of A that is A से A plus delta ये right neighborhood हो गे भाई ये point होगा आपके पास मालो कहीं भी को जैसे या बता जिता हूँ में इस पर ए पर जो function होगी जो वाल्योगी इसका right neighborhood या इधर वाला ये जोई लाग का है ठीक है तो ये से कुछ A plus delta ये interval तो होगा न एसे A plus delta इस interval में यानि right neighborhood में function क्या है decreasing यानि function की value decrease होती भी यारी ये हमने देखा ये से A plus delta में अब decrease होती हुई आ रही है A starting में अपने पास A है और A से value decrease होती हुआ रहे है इसका मतलब A पर infimum value तो नहीं है A पर infimum value तो नहीं है आप यह कह रहे हो कि यह a point है और A से value to decrease होती भी आ रही है तो इस infimum का मतलब क्या होता है सबसे छोटी value आपके पास तो वो सीदी सी बात है यहाँ पर सबसे सबसे छोटी value तो होनी सकती क्योंकि सबसे छोटी value अगर होती तो उससे function decrease होता हुआ कैसे जाता सबसे छोटी value होता है तो function increase ही हो सकता decrease तो नहीं हो सकता इसका मतलब यहाँ पर A point पर infimum तो नहीं है that is hx does not attain hx does not attain its infimum जो इसका निमनक होगा उसको attain नहीं करेगा कहाँ पर a point पर at a a point पर अपने infimum को attain नहीं करेगा यह हमने equation one लिख लिदी तो टू लिख लो इसको इसको नाम दे दो two यह a point पर अपने infimum को attain नहीं करेगा now f-b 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 या sorry h-b क्या एगा एफ-b माइनस के इता आएगा f-b माइनस के असे यह value क्या एगी नेगेटिव आएगी पोजिटिव आएगी देखो क्या था आएफ-b सब्सक्राइब यह इससे बड़ी वेल्यू के था और उससे बड़ी सबसे लास्ट में जो वैल्यू थी वो थी यह सबसे बड़ी ऐफ-dask इंक्रीजिंग इन लेफ्ट नेवर्वूड ओफ-b that is कुछ बी माइनस डेल्टा से और बी के अंदर अभी समझते इस चीज़ को कि क्या कहना चाह रहे यह इतना तो समझ में आ गया अगर यह डेरिवेटिव अपने पास ग्रेटर देन जीरो आ रहे या इसको एक स्टेप लिख लो दिस इंपलाइज एच डैस भी यह अपने पास क्या रहे ग्रेटर देन जीरो बी पर फंक्शन का वे डेरिवेटिव वो क्या रहा अपने पास ग्रेटर देन जीरो आ रहा है इसका मतलब जो फंक्शन है वो अपने पास क्या कर रहे है इंक्रीजिंग जो फंक्श इसका ग्राफ बढ़ा लेंगे, ठीक बी माइनस डेल्टा से बी, बैट इस, एट एक्स दस नोट अटेइन इट्स मिनिमुम वेल्यू एट बी, देखो, अब समझो इसको, क्या कहना चाहरा है, यह आपने ले लिया एप्वाइंट, यह एप्लस डेल्टा, ठीक एसे थोड़ा सा, यह राइट, डेरिवेट, अपने पास राइट साइड का वो हो गया, यह यह बी प्वाइंट था, और इससे, बी माइनस डेल्टा, डेल्टा कुछ माइनस कर देती, यह इसका नेवर, यह बोट थोटी क्वाइंटिटी, हम थोड़ा सा, यह समझा लाब, जूम करके देख रहे हो, तो थोड़ा ज्यादा अपने को लगए, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर, इस पर मालनो वैल्यू यह थी, फंक्शन की वैल्यू, एफ ओफ यह थी, और बी प्वाइंट पर फंक्शन की वैल्यू कुछ यहाँ थी, मालनो, एफ ओफ, यह चीज समझ भाई, ठीक है, अब देखो, उसने क्या कहा था, अपने पास, कि जो, काया था, अपने पास, h-a, less than, sorry, less than 0, और h-b, यह क्या है, आपने पास, greater than 0, तो यह यहाँ पर मालने ते, h, sorry, h-of-a, यहूइंग, इस प toothbrush पर function क्या कर रहा है, जो edge function है, इस पाइंट पर, e-point पर क्या कर रहा है, अपने पास, उसका जो graph है, वोh decreasing用, रहा है लेस्ट दन जीरो आ रहा है तो ग्राफ क्या है डिक्रीजिंग अब एस साइट तो या इधर तो फंक्षन डिफाइन नहीं तो किदर ओग इस साइट तो डिक्रीजिंग यानि यहां से कुछ डिक्रीज होता हो जा रहा है यहां से कुछ डिक्रीज होता हो जा रहा है ज हमें मतलब नहीं हमें क्या देख रहे हैं कि इस पॉइंट पर अपने पास लेस्दन जिरा रहा है मतलब उसके नेवर रूड में कम से कम ग्राफ क्या है डिक्रीजिंग लेस्दन जीरू आ तो ठीक है यहां से मैं स्टार्ट करूँ तो यहां पर ग्राफ मुझे पता लगया कि इस जो ए है उसके राइट नेवर रूड में ग्राफ क्या कर रहा है कुछ से डिक्रीज कर रहा है और सिमिलर भी के नेवर रूड में ग्राफ क्या कर रहा है इंक्रीज कर रहा बढ़ता जा रहे हैं भी के नेवरूड में ग्राफ बढ़ता हुआ जा रहा है यह चीज समझ में यह पहले मैंने थोड़ा गलत बना दिया था तो आप वेल्यू जैसे थोड़ी लिए होगे आप जब फंक्शन में वेल्यू पूट करोगे तो इधर से पूट करते वे जाओ ना तो सब सबसे पहले अगर मैं यहां पर वेल्यू पूट कर दी तो वो तो सबसे बड़ी वेल्यू होगी फिर मैंने यहां पूट करी तो उससे कम आ गई ना तो ग्राफ तो क्या होगे डिक्रीजिंग हो गया लेकिन ग्राफ क्या होना चीए बी पर इंक्रीजिंग यानि आप जब बी माइनस डेल्टा पर आपने वेल्यू पूट करी तो उस पर जो वेल्यू आ रही है फिर बीच में कोई वेल्यू की तो वो उससे ज्यादा आनी चीए इंक्रीजिंग होना चीए फिर लास्ट में बी की तरफ जैसे-जैसे आप बढ़ते भी जारों यानी बी के नेबरोड में लेफ्ट में बाद वर्ट पर जो डैरिवेटिव है एच का फंक्टन का वो ग्रेटर देन जीरो है यानी बी के नेबरोड में फंक्सन आपने पास इं इन्क्रीजिंग होगा और इन्क्रीजिंग बी के कौन से ने बरूट में लेफ्ट में राइट में तो फंक्षने डिफाइने तो लेफ्ट में इन्क्रीजिंग होगा तो मैंने क्या लिखा जब इस कंडिशन से मैंने क्या लिखा कि इस पाइंट पर इन्फिमम नहीं हो सकता यह पॉंक्शन का जब फंक्शन है उसकी सबसे कम वैल्यू और ने ओसकती क्यों अगर इससे लगल यह जा रहे तो ग्राफ तो यह नीप फंक्शन कि मेनिमूं इसको मिनिमूं लिख लो जाए ठीक इन फिर में कि बजाय मिनिमूं लेख लो का लिखा हम ने इसको मिनिमूम लिख लो इन फिर मों कि वजाए मिनिमूम लिख लो इसको कि आपनी जो मिनिमूम वेल्यू है फंक्शन जो है वो अपनी मिनिमूम वेल्यू एपर अटेन नहीं करेगा एपर अटेन नहीं करेगा similarly B point पर B पर अगर मैं बात करूं B पर भी अपनी minimum value attain नहीं करेगा क्यों B की तरफ जब graph बढ़ रहा है तो अगर यहाँ पर minimum value थी माल लो इसकी तो फिर इदर से बढ़ता हुआ कहा से आ रहा है कम होता हुआ आना चाहिए न वह आप अगर यह कहते हो कि सर्य यह B पर minimum value है तो इसका मतलब इदर जो B का बाकी जो इससा है उसमें तो graph इससे उपर ही होना चीए लेकिन graph तो इससे नीचे तो कहीं ना कहीं बीच में को नीधा प्राहर एक से मिनिमम्म ग्राफ से कर रहा है कैसी जा रहा है हमें को मतलब निये बेट हमें क्या देखना की मिनिमम है अपकर मनले गाए वहां पर इसके फंक्संस्राइस मिलेगी कि या यह ने जोeless in favor आजाएगा अपने देते हैं, HX does not attain its minimum value at B, इसको equation 2 नाम दे देते हैं, ठीक ग्राफ बनाना चाहँ हो थे बना लो, थोड़ा idea लग जाएगा, कि इसके नेबरूड में ग्राफ अपने पास decreasing है, B के नेबरूड में ग्राफ increasing, बढ़ता हो जा रहा है, from 1 and 2, 1st और 2nd equation से क्या कह सकते हैं, कि HX जो है, A पर minimum अपनी value attain नहीं कर रहा, B पर भी minimum value attain नहीं कर रहा, यह आपको पता है, कि अगर differentiable है, तो बीच में कहीं ना कहीं अपनी infimum और minimum value दोनों को attain करेगा ही करेगा, या नहीं, इसके बीच में कोई ना कोई point आशा मिलेगा, जहाँ पर यह function अपनी infimum value को attain करेगा, from 1 and 2, we can say that, from equation 1 and 2, we can say that, ठीक है, यह मैं पता है, कि बीच में कहीं ना कहीं, function infimum और जो अपना सुप्रेम और मौ उसको attain करेगा, करेगा, ठीक है, फ्रों 1 and 2, we can say that, hx attain, h of x attains, its minimum, add, कोई C point में मिलेगा, का मिलेगा, open interval, a b में, close क्यों ने ले रहे, close क्यों ने ले रहे, क्योंकि a और भी पर तो हमने चेक कर लिया ना कि a पर तो इन फिर मौम नहीं है, minimum value नहीं है, बी पर भी नहीं है, तो फिर open interval a b बचेगा, यह और भी तो include होंगे नहीं, बीच में कहीं ना कहीं पॉइंट होगा, ठीक है, जो hx है, hx attains its minimum, at a point c, at a point c, और c point का मिलेगा, open interval a b में, c point का मिलेगा, open interval a b में, और यह आमने माल यह लेट, minimum of h, minimum of h in open interval a b, is, small m जो इन फिर मौम था, वोई माल ले आमने, कि यह इसका infimum है, open interval a b में, that is, कि h of c, इस पर आपने पास क्या आ रहा है, infimum मिल रहा है, infimum माना था ना, आमने, capital लग रहा हैं, supremum हैं, और c काहा है आपने पास, c value काहा है, open interval a b में, c काहा है, open interval a b में, second condition, अब condition देखा, condition first, अगर if h c, if h c, यह अपने पाप, अप सी पॉइंट पर हम चेक करते हैं, कि यह जो है, negative आ रहा है, positive आ रहा है, या फिर 0 आ रहा है, वह सी पॉइंट पर function का जो derivative है, तीन condition हो सकती, हो सकता है, अपने पास, क्या रहा हो, positive आ रहा हो, हो सकता, negative आ रहा है, या फिर 0 आ रहा हो, यह अपने पास, माल लिया कि ग्रेटर देन जीरो, फिर्स्ट कंडिशन, ग्रेटर देन जीरो मतलब एक, इसके नेबर रूड में, क्या करेगा function, इन्क्रीज करेगा, इसके नेबर रूड में, इन्क्रीज करेगा, कौन से, लेफ्ट नेबर रूड में, ठीकर, c-delta से, c-delta से, c-delta से, c-delta से, c-delta से, c में, जब हम बात करेंगे, then, there exists a interval, एक interval exist करेगा, c-delta से, c, आप क्या कह रहे हो, कि इस point पर function का derivative, जीरो से बढ़ा, यानि, उसके जो एक नेबर रूड मिलेगा, मुझे लेफ्ट साइड में, उस पर function बढ़ता हुआ जा रहा होगा, यही तो मतलब हुआ, कि मुझे एक interval मिल रहेगा, there exists a interval, c-delta से, c, such that, कि उस interval में, मैं कोई भी function पर value निकाल रहा हूँ, hx, वो निकाल रहा हूँ, वो h of c से क्या आएगी, छोटी आएगी, it's less than h of c, भाई, आप यह कह रहे हो, कि यहाँ, यह c point है, यह c minus delta है, इस नेबर रूड में function बढ़ता हुआ जा रहा है, इसका मतलब इसके बीच में कहीं भी मैं function की value निकालता हूँ, तो h of c से तो छोट ही आएगी, for all x belongs to c minus delta to c, c minus delta से c में कोई भी मैं ले रहा हूँ, तो, यानि hx जो है वो, अब यह क्या था अपने पास, m था, that is, that is hx जो है वो, m से छोटा आ गया, और m क्या था अपने पास, infirmum था, यह तो, यह तो, पॉसिबल ही नहीं है, भाइ, infirmum से पहले, जो है, value कौन से आ सकती, once more, क्या बताना है, दुबारा, एक से किन, यह बताना है, देवो, c पर जो function का derivative वो greater than zero है, c जो point है, इस पर function का derivative, greater than zero है, इसका मतलब कि इसके नेबरोड यहाँ पर आपर मैं सी माइनस डेल्टा, यह जो नेबरोड लूँगा, इसमें function की value बढ़ती वी जाएगी, greater than zero का मतलब है कि function की value बढ़ती वी जाएगी, function की value बढ़ती वी जारिये, इसका मतलब इसके बीच में मैं कोई भी point ले रहाँ, HX, वो इस point पर, HFC पर जो value की उससे तो छोटाई होगा, यहाँ पर जो value है, वो इस point से तो छोटी होगी न, value, यानि यह क्या है पने पास M, यानि H of X जो value है, वो M से छोटे आगूर, M क्या था अपना, इनफिम्म था तो, इनफिरिम्म से value छोटी कोई value आ सकती है क्या, वो तो नहीं आ सकती, यानि या contradiction हो गया, which is, contradiction, और contradiction क्यों होगा, भी small M आपने क्या माना था, small m आपने infimum माना था, small M आपने infimum माना था, infirmum से छोटी value नहीं आ सकती, ठीक, which is contradiction, that is, तो फिर गलती का होई, कि आपने h-c को greater than 0 माल लिया था, यह तो माना था आपने, h-c को greater than 0, यानि यह तो possible नहीं है, अगर यह possible होगा, तो फिर यह condition आईगी, तो वो तो possible नहीं है, यानि h-c greater than 0 नहीं हो सकता, चलो second condition लेकर देख लेकर, condition 2, condition 2, if h-c less than 0, then, कि भई मैंने माल लिया कि चलो, h-c negative, मैं मतलब, यह कुछ negative value है, इसका मतलब function, इसके, जो इसका neighborhood होगा, उसमें function क्या करेगा, decreasing करेगा, that is, there exists, कोई न कोई interval मुझे मिलेगा, अब मैं इंटरवल ले लेता हूं, c से c प्लस डेल्टा, कि इस interval में, function क्या करेगा, decreasing करेगा, ठीक, such that, कि इस interval में, जा मैं, function की value निकाड़ूंगा, h-of-x, वो अपने पास क्या आएगी, h-of-c से, क्या मतलब, यह सी प्लस डेल्टा है, मैं क्या क्या रहा हूं, कि ने बरूड में, क्या रहा आपने पास, function, decreasing, यहाँ यहाँ पर मैंने value निकाले कुछ यह आई, फिर निकाले फिर कुछ decreasing आई, फिर यह इस तरह से graph चल्टा अपने पास, यानि कहने का मतलब क्या होगा कि किसी भी इस, इस interval के बीच आप किसी भी point पर value निकाल रहे हो, वो c से, c पर जो value है, उससे तो कमी आएगी न, यह तो कहना चाहरा है, फोर ओल, x बिलोंग स्टू, c से, c प्लस डेल्टा, अब यह तो पॉसिबल निये, क्यों, इस इंपलाइट जो, x है, वो आपने पास क्या आगा है, लेस देन है, याच आप सी तो क्या था, यानि इन फिर मों से छोटी वाल लिए फिर यह तो फिर पॉसिबल निये, which is again contradiction which is again contradiction that is, जो h-c है वो negative नहीं है, पहले हमने देखा कि positive महल लेते है चलो, positive में contradiction भी तो हमने कह दैखे कि positive नहीं है, फिर हमनेम एं महल लेता चलो negative है, नेगेटिव में भी कंट्राडिक्शन आगया तो हमने कहते है कि चलो नेगेटिव भी नहीं है फिर थार्ड केस क्या बचा कि यह वैलू जीरो है ओम वन एंड टू फ्रों कंडिशन वन एंड टू क्या कह सकते हैं कि हटश डेसी जो हो वो क्या आएगा अपने पास जी रो आ ओएगbell नेगिटिव नहीं है पो क्श्रीतिव नहीं तो cdc बाद हेगे बैगे कि आ रहाओक्या जीरो में तो इसको क्या लिए यह लिए श्ट को था तो क्या है था है अटर दैस एक्स एक्स माइनस के और सी पॉइंट पर वैल्यू अगर देखो के तो यह क्या जाएगा एच डैस सी इकोल्स टू एफ डैस सी माइनस के यह तो लिखा है और यह अपने पास यानिकी F-C equals to K F-C equals to K यह प्रूफ करना था ठोरम में देखो लास्ट में एक लाइन और लिख देना similarly, similarly if F-A F-A, F-A इससे बड़ी वेल्यू के और इससे, sorry, 30 वेल्यू F-B तो उसकेस में भी यह कंडिशन आपने पास सट इस पर जागा, then also then also F-C equals to K, यह का दोनों केस में अपने पास यह कंडिशन सेट इस पर हो जाएगी, ही का इसको एक बार अच्छे से पढ़ना जो डार्वक स्थोरम है,